हुंकार यानि की आज 26 दिसंबर का वो दिन जब हनुमान बेनिवाल पहले ही चेतावनी कहीं न कहीं कि इंदो सरकार को दे चुके थे कि वो दिल्ली पूछ करेंगे और हंकार बनी है हर्वान बेनिवाल ने यानिकी बड़ी संख्या में केसानों के साथ दिल्ली पूच करने का यही वो दिन और आज के ही दिन वो एलान करने वाले हैं कि क्या वो गठबंदन आज तोड़ देंगे या फिर ये गठबंदन जो है वो आगे रहेगा जाजानकरी के साथ Z Media समाधाता आशीश चोहन हमारे साथ फोन लाइन पर है आशीश क्या अपडेट अभी सामने आ रहा है बेनिवाल ने NDA से अलग होने का एलान कर दिया है उसकी तोर पर हन्मान बेनिवाल ने NDA से गड़बंदन तोर दिया है उन्होंने अभी-अभी मन्च से एलान किया है कि वे किसानों के प्रशी कानूरों के विरोज में NDA से गड़बंदन तोरते हैं उन्होंने साथ तोर पर ये मन्च से कहा है कि जो केमरे सर्कार है वो लगातार किसान विरोजी जो दिल है उसको लेकर कि लगाता है कि मैं इसे पड़बन को तोड़ता हूँ. उन्होंने साथ सवार पर ये कहा है कि जब भी वो संचब में होते तो करना समय करना भी रहे जूर करते. उन्होंने ये कहा है कि जब भी तो इतमाम दिल खना रहता और उसे पड़बन को लगाया जारी है. आपका कवारत लगाया जारा था, इसी पड़बन को लगाता और हनुमान बेनिवाल एंडिये से अलग हो चुके हैं. यानि की जो गठ बंदर नागोर सीट पर हनुमान बेनिवाल का भार्ति जंता पार्टी के साथ यानि की अरलपी और एंडिये का जो गठ बंदर नागोर सीट पर वो अब तूट चुका है. हनुमान बेनिवाल ये एलान कर चुके हैं और इसी की ही कही न कहीं जो आशंका है वो जताई जा रही थी क्योंकि पहले भी तीन समितियों से इस सिफा हनुमान बेनिवाल दे चुके थे और बार-बार उनकी ओर से यही कहा जा रहा था कि किसान, किसानों का हित मेरे लिए सर्वोपरी है और इसके लिए सांसद अगर मुझे पत छोड़ना पड़े तो मैं संकोच नहीं करूँगा और गठवंदन पर पुनरविचार करना पड़ेगा बार बार उनकी ओर से यही लगातार कहा जा रहा था और आज ही का दिन 26 तारीक जब उनकी ओर से यह एलान किया गया था हलाकि पहले ये भी कहा गया था कि केंदर को टाइम दिया गया है बार बार ये भी जानकारी सामने आ रही थी कि उनकी ओर से कहा गया है चलिए आशीश लगातार हमारे साथ बने हुए है आशिश अपनी बात पूरी करिए क्या और हनुमान बेनिवाल की ओर से कहा गया आशिश क्या आपको अवाज मिल रही है चोई संपर करने के एक बद फिससे कोशिश करेंगे लेकिन लगातार इस बड़ी खबर को आप तक पहुंचा रहे है हनुमान बेनिवाल NDA से अलग हो चुके है यानि कि नागौर सांसद हनुमान बेनिवाल गठबंदन यहाँ पर RLP और NDA का देखने को मिला था यह गठबंदन अब टूट चुका है लगातार खबरे यही सामने आ रही थी हनुमान बेनिवाल का आकरामक जो रूप था वो इसको लेकर नज़र आ रहा था क्योंकि वो बारबर कहते हुए नज़र आ रहे थे कि मैं जो कुछ भी हूँ किसानों की वज़र से ही हूँ और अगर किसानों के लिए मुझे अपना पद छोड़ना पड़ेगा तो मैं संकोच नहीं करूँगा और ये एक बार फिर से साबित होता हुआ हनुमान बेनिवाल का बड़ा एलान सामने आया है आशीश लगातर हमारे साथ बने हुए हैं आशीश अपनी बात पूरी करिए और क्या हनुमान बेनिवाल की ओर से कहा गया मिल्लान जजीवाल के अलाम करते हुए कहा है कि इसके पासार उन्हों ने केंद्रे सर्कार पर हमला बोलतों यह भी पहा है कि यदि वे कदम नो होते तो इस बिल्कों पार देते जिए जब कोरोना पार सब्रा था एल में सांसदों को एंट्री नहीं थी इसलिए उन्हों ने केंद्रे सर्कार पर निशाना सांसे में दहा है कि इसी बहाने से मुझे एंट्री नहीं दी गई ऐ अन्यां दर्खकार नहीं पीछे के पर इन दिआ भी बिल भी यह संसदों में होते तो तहीना कहीं उन्षी को खाड़ से है ऐसा उन्हों ने अज्से आ लेकिन हर्याना बॉडर पर प्लीस साथ भारी जाथा यहां पर कहना है ठीक है ठीक है आशीश लोटूंगे आपके पास लेकिन बीजेभी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया हमारे साथ फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं पुनियाजी स्वागत है आपका जिराश्तान प तो उसके बाद ही कुछ कह पाऊंगा बाकी हम लोग पहले भी कह चुके हैं कि हम लोग तो गटबंदन के नाते सब दलों का सम्मान करते हैं इताब से उनको ठीट करते हैं बाकी उनकी अपने काम करने का तरीका उनका एजेंडा है और वो इस बात के लिए बीजेभी के सीथ अनुशाचन से पंदेवे नहीं है उनको कब समर्थन करना और कब विरोध करना है लेकिन मेरी उनसे इस संबन में बात हुई नहीं है उसके बाद ही कुछ कह पाऊंगा बिल्कुल पुन्या जी देखिया अकाली दल ने भी इसका विरोध किया था जो कि NDA का ही गटक दल था और उसके बाद तो हरसेमरत को और जो की मंतरी भी थी उन्होंने इस्तिफाद भी दिया उसके बाद भी पार्टी को कोई ठोस फर्क पड़ता हुआ वहां से भी नजर नहीं आया इसको आप कैसे समझते हैं क्योंकि नागौर सीट जहां पर गटबंदन, RLP और NDA का वो यहा पार्टी है इसलिए बहुत लोग इस राजनितिक में